Hello friend, this is hemant kumar और आप देख रहे हैं Smart Hemant 4 You। तो इस Video में आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने एक्सिस बैंक में अगर आपका अकाउंट है तो उसका Customer Id और आपका अकाउंट ओपनिंग डेट और यहाँ पर आईएफएससी किस बैंक में है उसका IFSC Code आप यहाँ पर किस तरह से पता कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपके पास मोबाइल एप्लीकेशन है अगर एक्सिस बैंक का तो वहाँ से पता कर सकते हैं, या नेट बैंकिंग है तो वहाँ से भी पता कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में, क्योंकि मोबाइल एप्लीकेशन इसका काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर मोबाइल एप्लीकेशन से आप सारी इन्फॉर्मेशन पता कर सकते हैं। तो अगर आपके पास नहीं है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप प्ले स्टोर पर जाइएगा, प्ले स्टोर पर, और यहाँ पर आप सर्च कीजिएगा एक्सिस बैंक। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा एक्सिस बैंक मोबाइल एप्लीकेशन। तो एक्सिस बैंक का आ गया, जैसे कि ये वाला दिया हुआ है। ठीक है, तो मैंने इसको पहले से इंस्टॉल करके रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर ओपन लिख के आ रहा है, और आप नहीं किया होगा तो यहाँ पर आपका इंस्टॉल लिख के आएगा, तो इसको आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए मैं मोबाइल एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर मैं एक्सिस बैंक को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्सिस बैंक मोबाइल एप्लीकेशन आ गया, तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करूँगा तो यहाँ पर पासवर्ड पूछेगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने पासवर्ड सेट करके रखा हुआ है ताकि कोई अदर व्यक्ति इसको एंटर ना कर पाए। ठीक है, तो यहाँ पर ऊपर दिया हुआ है लॉगिन, तो लॉगिन पर आप क्लिक कर देंगे। लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एम पिन फिल करना होगा, जो कि आप जब इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे तब वो पूछेगा यहाँ पर फिल करने के लिए। तो मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने फिल कर दिया। फिल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी ऑप्शन देखने को यहाँ पर देखने को मिल जा रहे हैं। ठीक है, जैसे कि आपका बैलेंस भी यहाँ पर देखने को मिल जा रहा है और क्विक लिंक्स भी दिया हुआ है, तो account, fund transfer, FD, RD, credit card, तो यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ कि आप किस तरह से आप देख सकते हैं अपना अकाउंट ओपनिंग डेट और IFSC Code और Customer Id. तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप यहाँ पर दिया हुआ है क्विक लिंक्स।
जैसे कि
ठीक है, तो क्विक लिंक्स में आपको दिया हुआ है अकाउंट्स, पहला वाला ऑप्शन मिल जाता है अकाउंट्स पर, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके एक्सिस बैंक में जितने भी अकाउंट होंगे वो सारे आ जाएंगे। जैसे कि मेरे दो अकाउंट है तो दोनों आ गए। ठीक है, अब मैं चाहता हूँ पहले वाले का पता करना। ठीक है, तो पहले वाले का पता करना चाहता हूँ तो आपको सेविंग अकाउंट यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका ट्रांजेक्शन आ गया। ठीक है, अगर आप ट्रांजेक्शन हिस्ट्री देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप Customer Id पता कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, ये ऊपर लिखा हुआ है करंट बैलेंस और यहाँ पर आपका बैलेंस भी दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, सबसे ऊपर जो दिया हुआ था उस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपकी वो सारी इन्फॉर्मेशन आ गई। ठीक है, जैसे कि नाम, account number, account type, category type, code, IFSC Code. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके बैंक का IFSC Code भी दिया हुआ है और ओपन डेट, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ओपन डेट भी दिया हुआ है, जैसे कि मेरा दिया हुआ है दस पाँच उन्नीस, तो यहाँ पर दस मई सन दो हज़ार उन्नीस को मैंने ओपन किया हुआ था। और यहाँ पर स्टेटस भी दिया हुआ, तो स्टेटस आपका एक्टिव दिखा रहा है। और यहाँ पर Customer Id यहाँ पर दिया हुआ है, जो पर्सनल डिटेल दिया हुआ, तो यहाँ पर आपका Customer Id भी दिया हुआ है, अकाउंट होल्डर नेम दिया हुआ है, प्लस एड्रेस भी दिया हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ पर अपनी IFSC Code, Customer Id, account opening date का पता कर सकते हैं।
तो आई होप आपकी Video पसंद आया होगा। अगर आपको Video पसंद आया प्लीज़ लाइक कर लीजिए। Thank you.